जय श्री कृष्णा एवरीवन, स्वागत है आपका आज Hitesh Astrology में। Krishna is happiness, Krishna ही खुशी हैं, जैसे मैं हमेशा कहता हूं। दोस्तों, हम लोग आज बात करेंगे एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक पे, इंफॉर्मेटिव टॉपिक भी है कि हमारे इन लॉज कैसे हमको मिलेंगे, कैसे प्राप्त होंगे। तो ये सबकी जिज्ञासा भी रहती है और एक बहुत हमारे जीवन का इम्पॉर्टेंट फैक्टर भी रहता है विवाह को लेके। तो आशा करता हूँ ये वीडियो आपको अवश्य पसंद आएगा। वीडियो स्टार्ट करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर दीजिए, लाइक करिए, कमेंट करिए, सपोर्ट करते रहिए जैसे आप लोग कर रहे हैं। अति आभार है आप लोगों का, उसके लिए नोटिफिकेशन बेल अवश्य पुश कर दीजिएगा ताकि मेरे द्वारा पोस्ट किए गए वीडियोस आपको टाइम टू टाइम मिलते रहें। डबल रिक्वेस्ट है, नोटिफिकेशन बेल अवश्य पुश कर दीजिएगा। जिनको पर्सनल कंसल्टेशन लेनी है अपने जीवन के बारे में, प्रोफेशन के बारे में, हेल्थ के बारे में, संतान के बारे में, करियर के बारे में, किसी भी संबंध में कुंडली का विश्लेषण कराना है, अवश्य मुझे संपर्क कर सकते हैं। बहुत आसान है, मेरे नंबर्स वीडियो में फ्लैश होते रहते हैं, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे दिए रहते हैं, आप मुझे ईमेल के थ्रू संपर्क कर सकते हैं। इतना ध्यान रखिएगा दोस्तों, जो पर्सनल कंसल्टेशंस होती हैं वो पेड होती हैं। जिनको ज्योतिष विद्या सीखनी है, न्यूमरोलॉजी सीखनी है, वास्तुशास्त्र सीखना है, स्वागत है, अवश्य सीख सकते हैं धीरज से, स्पिरिचुअलिटी से। कोर्स के बारे में जानने के लिए, फीस के बारे में जानने के लिए, अवधि के बारे में जानने के लिए इन्हीं नंबरों पे संपर्क कर सकते हैं या ईमेल के थ्रू भी संपर्क कर सकते हैं। दोस्तों, ये जो विषय है ये सबके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, हमारे आपके सबके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, जैसा हम सब जानते हैं। क्यों? क्योंकि एक विवाह है जो वो एक समझ लीजिए हमारे जीवन का इम्पॉर्टेंट फैक्टर है, और फिर साथ में सारे रिश्ते जो हमको विवाह के साथ मिलते हैं वो भी बहुत इम्पॉर्टेंट हैं। उन्हीं के द्वारा हमारा जीवन कभी-कभार बहुत सुखद भी हो जाता है। कहने को हमारे जो हमारी सास होती हैं या हमारे ससुर साहब होते हैं, उनके रूप में हमको अपने मदर और फादर प्राप्त होते हैं, या कई बार वहाँ से भी हमको प्रॉब्लम्स प्राप्त होती हैं। ये नहीं है हमेशा कि ससुराल पक्ष की बात अगर करी जाए तो वहीं से हमको प्रॉब्लम्स होती हैं। हमारे अपने निजी रिश्ते जो अपने हमारे ब्लड रिलेटिव्स हैं, चाहे कभी किसी के लिए मदर, किसी के लिए फादर, किसी के लिए अपने ब्रदर्स सिस्टर्स, वो स्वयं भी देखिए तकलीफ का कारण जीवन में बन जाते हैं, और ये बड़ा एक नोन फैक्टर है, बहुत स्वाभाविक है। उसी प्रकार से इन लॉज के साथ भी है। तो एक ब्रांड कर देना कि नहीं इन लॉज के साथ प्रॉब्लम्स होगी ही होगी, ये एक मानसिकता उचित नहीं है और इस मानसिकता को लेके कभी भी आगे बढ़ना भी नहीं चाहिए। जो कुछ पॉइंट्स मैं बताने जा रहा हूं वो अवश्य पत्रिका में आपको ये बताने के लिए हेल्प करेंगे कि हाँ, आपका जो इन लॉज हैं वो आपके कैसे हो सकते हैं। परंतु एक बात उससे पहले मैं अवश्य ये बताना चाहता हूं आप लोगों को कि देखिए, जो हमारा ड्यूटी है, हमारा जो एक्शन है जीवन में, अगर देखिए वो सही रहेगा, स्थिति के हिसाब से हम उसको अगर यूं कह लीजिए कि उसमें हम लोग एडजस्ट करेंगे, कई प्रकार से एक्सेप्ट करेंगे चीज़ों को, चीज़ें अच्छी होती चली जाती हैं। हम अपने घर के अगर कोई पॉइंट होता है अपनी मदर के साथ, अपनी फादर के साथ, अपने बहन भाइयों के साथ, हम लोग एक्सेप्ट करने की कोशिश करते हैं। हम लोग उसको समझते हैं कि भाई नहीं, हमारी ये ड्यूटी है, हमारी ये रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ है। यही मन और एक यही एक जीवन का जो परसेप्शन है, अगर हम अपने ससुराल की तरफ भी या ससुराल पक्ष की तरफ भी लगाएंगे तो शायद हमको ज़्यादा आसानी होगी संबंधों को ठीक करने में या सही चलाने में। तो देखिए, सबसे बड़ा फैक्टर जो हमारे इन लॉज को इंडिकेट करते हैं वो है राहु महाराज पत्रिका में। राहु महाराज को जो है ससुराल का पक्ष दिया गया है और आप समझ सकते हैं राहु दिखाता है कि हम दे रहे हैं, लेकिन वो लेता ज्यादा है जीवन में हमसे। और केतु का इससे थोड़ा उलट है, वो ऐसे लगता है कि वो जीवन में हमसे सब कुछ ले रहा है, लेकिन एक्चुअली में वो हमको देता है, अगर हम लोग इसको डीप सेंस में समझेंगे। लेकिन हम लोग अभी यहीं पे रहते हैं, यहां समझते हैं कि राहु महाराज जो हैं वो हमारे ससुराल पक्ष का देवतक हैं। तो पत्रिका में अगर हमारी राहु खराब हैं तो ये मान लीजिए कि हमको ससुराल पक्ष से प्रॉब्लम जीवन में आने वाली है। अच्छा, राहु की पोजीशन सिक्स्थ में, एट्थ में, ट्वेल्थ में अगर होगी तब आप मान के चलिए अवश्य चैलेंजेस आने वाले हैं हमारे ससुराल पक्ष को लेके। और हमारी नीति उनके साथ चलने की कैसी होनी चाहिए ये हमको समझना पड़ता है वहां पे। अच्छा, अलग-अलग प्लैनेट्स के साथ अगर राहु बैठा हो या जिनका राहु अकेला बैठा हुआ है, स्वच्छंद है, लेकिन वो किसी नक्षत्र में बैठे होंगे, अवश्य उस नक्षत्र से भी आपको देखिए आपके ससुराल पक्ष के बारे में पता चलेगा। मान लीजिए राहु सूर्य के साथ बैठे हुए हैं आपकी पत्रिका में, या राहु सूर्य के किसी नक्षत्र में बैठे हुए हैं, तो मान लीजिए कि वहां पे कहीं ना कहीं एक डोमिनेंस, एक ईगो, एक पावर का स्ट्रगल आपस में आने वाला है। और वो स्ट्रगल कभी कभार प्रभुत्ता के ऊपर होता है कि भाई हम बड़े हैं, आप बड़े हैं, हमारी बात मानी जाएगी, आपकी बात मानी जाएगी, इस तरीके की चीजें हो सकती हैं। हाँ, अवश्य ससुराल पक्ष ऊंचा हो सकता है, बड़ा हो सकता है, लेकिन यहाँ पे ये सारी चीजें देखिए जीवन में आ सकती हैं। इसकी वजह से कहा सुनी या बातें ऊंची नीची हो सकती हैं। राहु अगर चंद्रमा के साथ बैठा होगा या चंद्रमा के नक्षत्र में बैठा होगा, सेंसिटिविटी है, इमोशनल इशू है, ज्यादातर मेंटल ट्रॉमास हैं, आदमी जो है मानसिक प्रताड़ना ज्यादा इस समय उठाता है। कई बार ये राहु और मून का संबंध साथ में बना हो या राहु महाराज अगर चंद्रमा के नक्षत्र में बैठे हों, जिसके भी बैठे हों, तो ये मान लीजिए उनको तुरंत ये समझ जाना चाहिए कि भाई हम अपने जीवन में ससुराल पक्ष की तरफ जब जाएंगे, हमारा विवाह होगा, तो ये वाली सिचुएशंस हमारे साथ आने वाली हैं कि मेंटली हम ऊंचा नीचे होंगे, कभी हम, हम इमोशनली हर्ट होंगे, कभी हमारी सेंसिटिविटी हर्ट होगी, तो एक तरीके से मेंटल ट्रॉमा से हम होके गुजरेंगे। कभी हमको, कभी हम इस तरीके के काम कर सकते हैं या कभी हमको उधर से इस तरीके के काम प्राप्त हो सकते हैं, ऐसे एक्शंस हो सकते हैं जिसकी वजह से हमारा मन दुखे, मन हमारा सुखी ना रहे, एक प्रताड़ना मिले, एक मानसिक प्रताड़ना मिले। अब यही राहु महाराज अगर मान लीजिए किसी की पत्रिका में मंगल महाराज के साथ बैठे हुए हैं या मंगल के नक्षत्र में बैठे हुए हैं, तो यहां पे भी देखिए एक अथॉरिटी की लड़ाई झगड़ा, कई बार मारा कुटाई, कई बार अब्यूसिव लैंग्वेज, गलत शब्दों का प्रयोग करना, ये चीजें ज्यादा होने लग जाती हैं आपस में। ऐसी संभावना रहती है कि भाई हाँ, ससुराल पक्ष से इस तरीके की चीजें हो सकती हैं। अगर राहु और मंगल का गठजोड़ होता है पत्रिका में, या राहु अगर मंगल के नक्षत्र में बैठा होता है ऐसी स्थिति में, तो ये वाली सिचुएशंस आ सकती हैं। तो पहले से ही पता होता है कि भाई देखिए इस तरीके की चीजें हो सकती हैं, तो हमको किस प्रकार से अपने आप को हैंडल करना है या किस प्रकार से हमको अपना रिश्ता चलाना है। राहु महाराज अगर बुध के नक्षत्र में बैठे होते हैं या मान लीजिए बुध के साथ बैठे हुए हैं पत्रिका में, तब हमको जो ससुराल पक्ष की बात होगी तो बहुत ज्यादा आप मान सकते हैं कई बार डिमांडिंग होते हैं, कई बार बहुत ज्यादा बातचीत करने वाले होते हैं, बहुत इन्वॉल्वमेंट शो करते हैं। कई बार आज के जमाने में ऐसा लगता है कि भाई हमको इतनी इन्वॉल्वमेंट नहीं चाहिए, लेकिन फिर वही वाली बात सोच लेनी चाहिए कि हमारा अपना घर परिवार हो, माता हो, पिता हो, भाई बहन हो, वो हर प्रकार से हर चीज में आके इन्वॉल्व हो जाते हैं। तो वही हाल यहाँ पे राहु और अगर बुध बैठे होंगे तो एक्सेप्टेबिलिटी जरूरी है कि भाई ठीक है, वो बात करना चाहेंगे, वो हर एक चीज में इन्वॉल्व होना चाहेंगे, तो उसको गलत नहीं सोचना चाहिए। या कभी कभार होता है कि भाई बहुत ज्यादा हमारे ससुराल वाले बोलते हैं, बात करते हैं, हमेशा हर एक चीज में अपनी राय प्रदान करते हैं, हर एक चीज में उनका पॉइंट ऑफ व्यू होता है या उनकी बात चलती है, ये वाली एक चीज हो सकती है। गलतियां ढूंढने वाले होते हैं, सार्कास्टिक होते हैं, कई बार कुछ चीजों के लिए बड़ा, अ, त्वरित रूप से काम करने वाले होते हैं, उससे नहीं उलझना चाहिए कि भाई अब अगर कोई गया है, उनका इस तरीके का कॉम्बिनेशन है राहु और बुध का, वो कह रहे हैं कि भाई हम सहजता से काम करते हैं, धीरज से काम करते हैं, लेकिन वहां पे मालूम पड़ा हर चीज में जल्दीबाजी मची हुई है, तब एक गड़बड़ की स्थिति देखिए उत्पन्न हो जाती है। राहु पत्रिका में सैटर्न के साथ बैठा हो या सैटर्न के नक्षत्र में बैठा हो, तब भी देखिए कई बार या तो ससुराल पक्ष बहुत ऊंचा मिलता है या बहुत नीचा मिलता है अपने स्टेटस से।
दूसरी बात, बहुत कंजर्वेटिव होते हैं, बहुत पुराने ख्यालात के होते हैं, अपनी तौर तरीके चलाने वाले, ओल्ड का, ओल्ड कस्टम्स, ओल्ड चीज़ें वो सब ले आते हैं। तो कई बार हम अपना सामंजस्य वहां नहीं बैठा पाते हैं। तो राहु और सैटर्न की जब युति होती है पत्रिका में, या राहु महाराज सैटर्न के नक्षत्र में बैठे हों, तब देखिए इस प्रकार की प्रॉब्लम आती है, ख्यालात में डिफरेंस आ जाता है। वो किसी पुरानपंथी तरीके से काम करेंगे, हमको आजकल के समय में काम करना है, वहां पे देखिए टकराव हो जाता है। राहु शुक्र महाराज के साथ बैठे हों आपकी पत्रिका में, या राहु महाराज शुक्र के नक्षत्र में बैठे हों, तो आप कह सकते हैं हर प्रकार का लग्जरी, कंफर्ट, प्लेजर सीकिंग, इस तरीके के हमको ससुराल पक्ष मिलता है। हर प्रकार का उनको आनंद लेने वाले, हर प्रकार के कंफर्ट लग्जरी में अब उनको आपके साथ शामिल होना है इन चीजों में। अब अगर आप कोई चीज खरीद रहे हैं तो उनको भी उस चीज की चाह होती है, इच्छा होती है, बट नेचुरल है, हम उसको कभी कभार गलत लेते हैं कि भाई हमको ये चीज चाहिए तो उनको भी वो चीज चाहिए। तो यहां पे देखिए हितों का टकराव होता है, लड़ाई झगड़ा हो जाता है। राहु महाराज अगर मान लीजिए बृहस्पति के नक्षत्र में बैठे हुए हैं या बृहस्पति के साथ बैठे हैं आपकी पत्रिका में, तो देखिए हो सकता है कई बार आपका और उनका जो सोचने का जो एक तरीका होता है वो ना मिले, उनकी सोच और आपकी सोच बिल्कुल फर्क हो जाए किसी मामलों में, जबकि आप भी सही हो कुछ मामलों में, वो भी अपने मामलों में सही हो, लेकिन आप लोग कभी एक साथ नहीं हो जा हो सकते हैं। जैसे कई बार ऐसा होता है ना कि विरोधी हो जाते हैं एक चीज को कि हाँ आपने जो कहा है उनको नहीं मानना है, उन्होंने जो कहा है वो आपको नहीं मानना है। यहां पे देखिए प्रॉब्लम हो जाती है। फिर बहुत ज्यादा फिलोसॉफिकल, कभी कभार बहुत ज्यादा रिलीजन, बहुत ज्यादा अपने बात पे चलाने वाले या चलने वाले होते हैं, तो दूसरा पक्ष इस चीज को नहीं सही तरीके से ग्रहण कर पाता है। तो राहु देखिए एक मेन पॉइंट बनता है हमारे ससुराल पक्ष के रिश्तों को जानने के लिए कि भाई हमारा रिश्ता कैसा रहने वाला है, जैसे मैंने आपको बताया। और अब इसके साथ साथ अगर राहु महाराज पत्रिका में खराब स्थिति में बैठे हुए हैं तब भी देखिए प्रॉब्लम होती है। यहां से अब देखिए एक और चीज मैं आपको बताऊं कि देखिए जो हमारा एट्थ हाउस होता है, हमारी पत्रिका का आठवां स्थान होता है, वो हमारे ससुराल पक्ष को भी दिखाता है। वो हमारे सेवेंथ हाउस हमारे विवाह का होता है, हमारे लाइफ पार्टनर का, और सेवेंथ से जो सेकंड हुआ एट्थ हाउस यानी कि वो आप मान लीजिए उनकी फैमिली हुआ, तो हमारा ससुराल पक्ष को डिनोट करता है। अब आठवें स्थान पे अगर आपकी पत्रिका में मान लीजिए राहु मंगल शनि केतु महाराज बैठे हुए हैं, इस तरीके के प्लैनेट्स बैठे हुए हैं आपकी पत्रिका में, तो आप मान के चलिए कि बट ऑब्वियस है कि हमको वहां से प्रॉब्लम आने वाली है। ये याद रखिए, जो आठवां स्थान होता है जिसको हम लोग कई बार बहुत खराब समझते हैं, कई बार हम लोग उसको ऑब्स्ट्रक्शंस का या प्रॉब्लम्स का या डिलेज का कई प्रकार का उसको हम लोग हाउस या भाव समझते हैं, लेकिन जैसे मैं हमेशा कहता हूं कि हर भाव में देखिए आनंद भी छुपे छुपे हुए हैं और कहीं ना कहीं प्रॉब्लम्स हैं। जैसे हम सब में हमारे अंदर कई प्रकार की अच्छाइयां भी हैं और कई प्रकार की बुराइयां भी हैं। ये हमको जीवन इसलिए मिला है कि हम अपनी अच्छाइयों को बढ़ाते रहें और बुराइयों को कम करते रहें। जहां पे हमारी गलती हो वहां पे हम उस चीज को मान लें, तो जिससे कि हम अपने आप को ऊपर उठाते रहें धीरे धीरे। यही बात हाउसेज या भाव में होता है। तो अष्टम स्थान देख लीजिए, खराब तो है नहीं हर चीज के लिए। यहां पे देखिए हम ससुराल पक्ष देखते हैं। अब आठवें स्थान का स्वामी पत्रिका में अष्टम में बैठा हुआ है सुसज्जित तरीके से, उत्तम देखिए कई प्रकार की आपको ससुराल प्राप्त हो सकती है। वहां पे देखिए बृहस्पति बैठे हुए हैं, कई बार ऐसा लगता है शुक्र बैठे हुए हैं, कई बार ऐसा लगता है कि बृहस्पति और शुक्र के कारक तत्वों में कमी आ गई, क्योंकि भाई प्लानेट अगर वहां पे जाके बैठेगा, ग्रह जाके बैठेगा, तो बट नेचुरल है वो अष्टम स्थान को बचाने के लिए अपना सैक्रिफाइस करेगा, अपना बलिदान करेगा। तो बृहस्पति हैं, शुक्र हैं, वो अपना बलिदान करेंगे किस लिए? ताकि अष्टम स्थान से उपजी हुई जो गलत ऊर्जा है उसको वो लोग रोक सके, वहां पे बांध सके। तो अब अष्टम स्थान में अगर ये शुभ प्लानेट बैठ गए तो और कुछ चीजों के लिए खराब हो सकते हैं, परंतु ससुराल पक्ष से आपको फायदे प्राप्त होते हैं। इसीलिए कहा जाता है कि अगर शुभ प्लानेट बैठ जाते हैं अष्टम स्थान में तो हमको कई प्रकार के फायदे प्राप्त होते हैं अपने ससुराल पक्ष से और हमको अपने लाइफ पार्टनर से भी। तो अष्टम स्थान का क्लियर होना, अच्छा होना बहुत ज्यादा जरूरी है कि हमारा ससुराल पक्ष अच्छा हो, और अगर वहां पे प्रॉब्लम्स है हमको उसके हिसाब से उचित उपाय करने पड़ते हैं, उचित साधन करने पड़ते हैं, या हमको समझना पड़ता है कि भाई हम किस तरीके से चलें, हम किस तरीके से अपनी ड्यूटी पूरी करें जहां पे हमारा प्रबंधन वहां पे सही रहे। एक बात और है देखिए अब इसके बाद कि लगन का स्वामी जो है, यानी कि हम स्वयं जो फर्स्ट हाउस का लॉर्ड होता है, लगन का स्वामी अगर हमारी पत्रिका में अष्टम स्थान के स्वामी के साथ षडाष्टक योग में बैठा होगा, छठे या आठवें पोजीशन में, तब भी देखिए प्रॉब्लम आ सकती है। विवाह को लेके आपस में प्रॉब्लम आ सकती है। ससुराल पक्ष की बात कर रहा हूं। दसवां स्थान जो हमारे करियर का होता है, हमारे प्रोफेशन का होता है, हम उससे अपना बिजनेस देखते हैं, सारी चीजें देखते हैं, हमारा मान सम्मान देखते हैं। एक दूसरे एस्पेक्ट से ये हमारी मदर इन लॉ का या सास का भी घर होता है, टेंथ हाउस। हमारे लगन का स्वामी टेंथ हाउस के स्वामी के साथ अगर षडाष्टक योग में होगा तब भी देखिए प्रॉब्लम यहां पे उत्पन्न हो सकती है। देखिए तो लगन का स्वामी इनके साथ, क्योंकि जो दसम स्थान का स्वामी है हमारी मदर इन लॉ का है, अब अगर उनके साथ आपस में षडाष्टक योग में बैठा होगा इसका मतलब प्रॉब्लम्स आ सकती हैं। अगर अष्टम स्थान के साथ उसका सही तरीके से उसका कॉम्बिनेशन नहीं बन रहा होगा, उसके ऊपर शुभ प्रभाव नहीं पड़ रहे होंगे, षडाष्टक में होंगे, तब भी देखिए चिंता या परेशानी प्रॉब्लम बढ़ सकती है ससुराल पक्ष को लेके। अब यहीं पे अष्टम स्थान में अगर कोई नीच का प्लैनेट बैठा हुआ है तब भी प्रॉब्लम हो सकती है ससुराल पक्ष को लेके। दसम स्थान में अगर नीच का प्लैनेट बैठा हुआ है तब भी प्रॉब्लम हो सकती है हमको अपनी मदर इन लॉ को लेके। या दशम स्थान का स्वामी ही हमारी पत्रिका में नीच का है, या अष्टम स्थान का स्वामी ही हमारी पत्रिका में नीच का है, तब भी देखिए हमको ससुराल पक्ष से प्रॉब्लम्स आ सकती हैं, या हमारी मदर इन लॉ से। फादर इन लॉ का जो घर है हमारी पत्रिका में वो होता है थर्ड, क्योंकि सेवेंथ हाउस से जब आप गिनेंगे, जो आपके लाइफ पार्टनर का घर है, वहां से जब आप नाइन्थ हाउस आगे गिनेंगे, नौ भाव आप जब आगे गिनेंगे तो वो आता है थर्ड हाउस। तो थर्ड हाउस हमारे जो है वो फादर इन लॉ का है या ससुर जी का है। तो वो वाले प्लैनेट के साथ आपकी पत्रिका में आपका कॉम्बिनेशन किस तरीके का है वो भी जानना जरूरी हो जाता है। थर्ड हाउस का लॉर्ड अगर हमारी पत्रिका में सुसज्जित है तब देखिए वहां से आपको स्नेह, प्रेम, सम्मान मिल सकता है, अदरवाइज वहां से भी कई प्रकार की परेशानी हो सकती है। एक बात और मैं आपको बता रहा हूं कि देखिए राहु का कॉम्बिनेशन पत्रिका में अगर राहु, मंगल, शनि इस तरीके से साथ में बैठे हुए हैं, पहली ही पॉइंट है, जान लीजिए कि ससुराल पक्ष से काफी प्रॉब्लम्स आने वाली हैं, या ये वो कर्मा है जो हमको कई बार उतारना पड़ सकता है, कई बार हमारी अपनी गलतियों की वजह से या हमको कुछ भुगतान भुगतने होते हैं, ये अवश्य जान लीजिएगा। तो इस तरीके के कॉम्बिनेशन भी जो राहु के साथ बन रहे होते हैं, मैंने आपको पहले ही वीडियो में बताया कि राहु जो है वो प्राइमरी फैक्टर है हमारे ससुराल को लेके। तो राहु के साथ अगर इस तरीके की कॉम्बिनेशन बन रही है, राहु स्वयं अष्टम में बैठा है और मंगल बैठा हुआ है साथ में, तो आप बट ऑब्वियस है जान सकते हैं कि हाँ हमको हमारे ससुराल में प्रॉब्लम होगी ही होगी, थोड़े से बहुत ज्यादा तक देखिए प्रॉब्लम हो सकती है। एक और बात यहां पे देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है, हमारे विवाह का कारक जो है देखिए शुक्र है, और स्त्रियों का कारक भी शुक्र है, और मां का कारक हम लेते हैं चंद्रमा को, मून को। इन दोनों की स्थिति भी हमारी पत्रिका में, शुक्र और चंद्रमा की स्थिति अगर हमारी पत्रिका में बहुत अच्छी है तब भी हमको स्नेह या प्रेम मिल सकता है अपने ससुराल से। इस बात का भी ध्यान रखना जरूरी है। इन चीजों के साथ जो मैंने आपको बताई हैं, अगर वो पत्रिका में खराब हैं और मान लीजिए शुक्र भी खराब स्थिति में पड़ा हुआ है, अब विवाह भी नहीं ठीक हुआ, ससुराल पक्ष भी अच्छा नहीं मिला, स्नेह प्रेम भी नहीं मिला एक माता सा, क्योंकि चंद्रमा भी अगर हमारी पत्रिका में खराब है तो आप ये भी आगे से मान के चलिए कि विवाह जो है कई प्रकार का पे बैक्स लेके आ रहा है, कई कई प्रकार की परेशानियां या कष्ट लेके आ रहा है। उसके साथ अब लास्ट में देखिए एक और बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है अपने ससुराल को जज करने के लिए। कई बार होता है कि अष्टम स्थान का स्वामी बहुत बढ़िया बैठा हुआ है, राहु महाराज भी अच्छे बैठे हुए हैं पत्रिका में, चंद्रमा और शुक्र भी मालूम पड़ा बढ़िया बैठे हुए हैं पत्रिका में। लेकिन एक बात मैं आपको बता दूं, अष्टम स्थान का कारक प्लैनेट होते हैं शनि महाराज। अब अगर पत्रिका में शनि खराब हैं तब भी हमको कई बार ससुराल पक्ष से प्रॉब्लम आ सकती है, वहां पे हमको कई प्रकार की समझ लीजिए कष्ट उठाने पड़ सकते हैं अगर हमारी पत्रिका में शनि महाराज खराब हैं। ये बात याद रखिएगा। काल पुरुष की कुंडली में अष्टम स्थान जो होता है आपकी, इररिस्पेक्टिव ऑफ कि आपकी पत्रिका में अष्टम स्थान में कौन सी राशि पड़ती है, कौन सा लगन है आपका और कौन सी राशि पड़ती है आपके अष्टम स्थान में, लेकिन फिर भी काल पुरुष की कुंडली में अष्टम स्थान जो है वो वृश्चिक राशि या स्कॉर्पियो साइन को दिया गया है। अब आपके पत्रिका में वृश्चिक राशि में, वृश्चिक राशि जहां भी पड़ती हो आपकी पत्रिका में, अब वहां पे अगर मान लीजिए पत्रिका के खराब प्लैनेट्स बैठे हुए हैं, वहां पे बैठे हुए हैं, मालूम पड़ा राहु शनि ये सब प्लैनेट बैठे हुए हैं और उनका अष्टम स्थान से आपकी पत्रिका में कोई संबंध नहीं है, फिर भी आप कह रहे हैं कि हमारे जीवन में ससुराल पक्ष से हमको बहुत ज्यादा प्रॉब्लम्स हैं, तब मैं आपको उसी का एक इंडिकेशन बता रहा हूं कि अपना वृश्चिक राशि भी देख लीजिए कि वो पूरी तरीके से क्लीन है या हमको वहां से रिलेटेड कोई उपाय करने पड़ सकते हैं। क्योंकि हो सकता है कि आपकी पत्रिका में अष्टम स्थान का स्वामी अच्छा हो, दशम स्थान आपका मजबूत हो हर प्रकार से, चंद्रमा शुक्र आपकी पत्रिका में बढ़िया बैठे हों और मालूम पड़ा वृश्चिक राशि आपकी पत्रिका में खराब है, उसमें मालूम पड़ा केतु बैठे हुए हैं, मंगल बैठे हुए हैं, शनि साथ में बैठे हुए हैं, तब वहां सारा फोकस चला जाएगा। उसको आप अवॉइड नहीं कर सकते क्योंकि काल पुरुष की कुंडली में वो अष्टम स्थान है, वो भी हमारे ससुराल को दिखाता है। साथ में सैटर्न जो अष्टम स्थान का कारक है। पत्रिका में हमारी देखिए जितनी चीजें अच्छी बनेंगी, अब जैसे जैसे मैंने आपको बताया, मैं आपको एक बार रिपीट कर देता हूं, राहु हमारी पत्रिका में सुसज्जित हैं, आनंद रहेगा आपके ससुराल पक्ष में। राहु जिस ग्रह के साथ बैठे हुए हैं या जिस ग्रह के नक्षत्र में बैठे हुए हैं वो हमको बताएगा कि हमारे ससुराल पक्ष से हमारा किस प्रकार का नाता होने वाला है। साथ में ही उसके बाद हमको ये चेक करना है कि हमारी पत्रिका में हमारे लगन का स्वामी अष्टम स्थान के स्वामी के साथ षडाष्टक योग तो नहीं बना रहा है, दशम स्थान के स्वामी के साथ षडाष्टक योग तो नहीं बना रहा है, थर्ड हाउस के स्वामी के साथ षडाष्टक योग तो नहीं बना रहा है, क्योंकि ये सब देखिए आपस में ना बनने का, आपस में रिलेशनशिप तल्ख रहने का, थोड़ा खराब रहने का एक सूचक हो सकते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है।
दसवें स्थान का स्वामी हमारी पत्रिका में नीच का तो नहीं है, दशम स्थान में कोई नीच के प्लैनेट तो नहीं बैठे हुए हैं या खराब स्थिति तो वहां पे नहीं है, वो देखिए हमको बता सकता है। अष्टम स्थान में नीच के प्लैनेट का बैठा होना या अष्टम स्थान में खराब प्लैनेट्स का बैठा होना, वो भी दर्शाता है कि हमारी पत्रिका में ससुराल पक्ष से हमको प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। और उसके बाद हमको ये देखना कि हमारी पत्रिका में वृश्चिक राशि सुसज्जित है कि नहीं, शनिचर महाराज या शनि महाराज हमारी पत्रिका में वो ठीक हैं कि नहीं, उससे हमको पता चलता है कि हमारा ससुराल पक्ष कैसे रहने वाला है। जितने इसमें आप पॉइंट्स देखेंगे कि वो सही हैं, उतना आपको अच्छा उनसे स्नेह प्रेम मिलेगा। और जितने पॉइंट्स खराब हैं, जैसे राहु खराब, टेंथ हाउस का लॉर्ड खराब, एट्थ हाउस का लॉर्ड खराब, तो उतनी पोजीशन देखिए खराब होती चली जाएगी, उतना ज्यादा हमको पे बैक करना, उतना ज्यादा हमको कष्ट हो सकता है ससुराल पक्ष से उठाना पड़ जाए। इसी के साथ देखिए हमारे ब्रदर इन लॉ या सिस्टर इन लॉज होते हैं, उनके बारे में भी हम लोग अब लास्ट में मैं बता रहा हूं, उनके बारे में भी हम लोग देख सकते हैं। क्योंकि देखिए हमारा जो सेवेंथ हाउस है वहां से हम लोग अगर काउंट करेंगे तीन स्थान आगे तो वो देखिए नाइन्थ हाउस आता है। नाइन्थ हाउस हमारे जो है छोटे सिस्टर इन लॉज का या ब्रदर इन लॉज का होता है नाइन्थ हाउस हमारी पत्रिका में। अगर वहां पे देखिए किसी प्रकार के खराब प्लैनेट्स बैठे हुए हैं किसी, तो हो सकता है हमारी उनसे किसी प्रकार की नोक झोंक या उनसे जीवन में समस्या हो सकती है। हम अगर अपने बड़े जो हमारे ब्रदर इन लॉज और सिस्टर इन लॉज होते हैं, उनको बड़े जो हमसे होते हैं उम्र में, तो आप यूं कह सकते हैं उनको हम लोग देखेंगे फिफ्थ हाउस से, क्योंकि सेवेंथ हाउस से जब आप काउंट करेंगे ग्यारह स्थान आगे तो वो आएगा पंचम स्थान आपकी पत्रिका का। वहां से हम देखेंगे हमारे बड़े जो सिस्टर इन लॉज होंगे या ब्रदर इन लॉज होंगे, वो वहां पे पंचम स्थान में अगर खराब प्लैनेट्स बैठे हुए या पंचम स्थान का स्वामी अव्यवस्थित हुआ हमारी पत्रिका में, तो हो सकता है हमें उनके कारण हमको किसी प्रकार की तकलीफ हो सकती है। तो देखिए अंतिम में मैं यही कहूंगा कि ससुराल पक्ष को जानना जरूरी भी है हमको हमारे लिए। क्यों? क्योंकि मैं ये आपको इसलिए बता रहा हूं क्योंकि हम फिर उस हिसाब से कायदे से अपना जीवन वहां पे संयमित रूप से चला सकें। एक बात सबसे ज्यादा और इंपॉर्टेंट है, देखिए सारे फैक्टर्स पत्रिका में सबके साथ सही नहीं हो सकते हैं। वजह, क्योंकि जैसे मैंने आपको पहले ही बताया कि ससुराल पक्ष का जो एक बैटन है, जो एक कमान है, वो दे दी गई राहु महाराज के हाथ में। और मैंने आपको पहले ही बताया राहु देने से ज्यादा अंततः ले लेते हैं, वो एक माया है, भ्रम है। इसीलिए कहा जाता है कि भाई ससुराल पक्ष से किसको आनंद मिलता है, किसको सुख मिलता है, लेकिन ऐसा नहीं है। कई लोगों को ससुराल पक्ष से खूब प्रेम मिलता है, अपने माता पिता जैसा, वो उनको समझते हैं, ससुराल पक्ष वाले इनको समझते हैं बहुत ज़्यादा। ऐसा कतई नहीं समझना चाहिए। यहाँ पे फिर वही वाली बात आती है कि हम अपनी ड्यूटीज किस तरीके से निभाते हैं, हमारा मंगल किस रूप में बैठा हुआ है। क्योंकि देखिए अगर राहु को कोई इंपावर कर पाता है, उसके ऊपर कोई हावी हो पाता है, तो वो है मंगल महाराज। और मंगल महाराज क्या है? वो है हमारी ड्यूटी, हम किस किस हिसाब से अपने कार्यों को करते हैं। हम अगर अपने कार्यों को समझ के सही तरीके से करने लग जाएंगे तो वहां पे भी देखिए हमको आनंद मिलेगा। तो यहां पे यह बात नहीं है कि आपका ससुराल पक्ष खराब है या अच्छा है, सबके साथ कोई ना कोई देखिए प्रॉब्लम्स होती ही होती हैं। कभी हमको बदलना होता है, कभी उनको बदलना होता है कुछ चीजों में। तो हमको क्या चीजें अपने जीवन में ठीक करनी है कि हम अपने ससुराल पक्ष में आनंद या सुख उठा सके। और देखिए कई बार फिर ऐसा भी होता है हमारे अपने कई प्रकार के कर्मों की वजह से हम कुछ ऐसे लोगों के साथ मिलते हैं जो हमारे लिए कई प्रकार के बैड एक्सपीरियंसेस लेके आते हैं। फिर वो सिर्फ ससुराल पक्ष के लिए नहीं होता, वो तो हमारे अपने भाई बहन भी हो सकते हैं जो हमको कई प्रकार का त्रास दे दें। तो इसीलिए उनको कटघरे में रखना उचित नहीं रहेगा। तो ये वीडियो अवश्य आपको पसंद आएगा, समझेंगे भी। कोई भी प्रश्न हो इस वीडियो से संबंधित अवश्य कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हैं, कोशिश करूंगा उसका उत्तर आपको अवश्य प्रदान करूं। राधे राधे, जय श्री कृष्णा।